गुद मॉर्निंग क्लास थर्ड, हाव र यू, नाउ यूर, तोड़े यूर टर्न, ग्रामर, इंगलिस ग्रामर, तो ओपन यूर ग्रामर भूग, एंड ओपन यूर सेकिंड चेप्टर, बेटा आपका सेकिंड चेप्टर, नाउन्स क्या हो गया था, हमने पढ़ा लिया था, नाउन्स आपने पढ़ लिया था, कि नाउन्स क्या होता है, यह दिखे, नाउन्स की डेफिनिशन हमने कर ली थी, यह इसकी दे, part of speech से यह निकल ली थे, common nouns and proper nouns होते हैं, नाउन की टाइप्स होते ही हमने कर ली थे, इसमें हमको हमने common noun और proper noun पढ़े थे, क्या क्या होते हैं common noun और proper noun क्या क्या होते हैं आज हम इसके exercise करेंगे यह देखिए a underline the common noun in the sentence each sentence has two common nouns one has been done for you अब देखें आपके लिए क्या है यह common noun है लेकिन जो आपको sentence दे रखा उसमें दो-दो common noun है आपको इनके नीचे underline करनी है first है the man is reading a newspaper तो man क्या है noun है common noun है और newspaper भी common noun है दोनों के नीचे क्या है underline है common noun आप जानते हो साधरन संग्या किसी wishes का नाम होगा उसे proper यह special noun कहते हैं अब यह exercise आपके लिए हो गई है यहां से आप देखना सुरू करिए यह मैंने लिख दी है यह class third subject English grammar यहां से देखे आपके यहां से देखे आप underline the common noun in the sentence each sentence has two common noun one B has done for you यह हमने पहले हमको दे रखा था हमने कर लिया है the man is reading a newspaper यहीं कि man on newspaper दोनों ही क्या है common noun है second है he goes to office by bus वो कैसे office जाता है bus से जाता है तो office भी हमारा क्या है common noun है और bus भी हमारी common noun है क्योंकि office कोई भी हो सकता है और bus भी कोई भी हो सकती किसी का नाम यहां पे नहीं बताये गया ठर्ड, there is a tree beside the house, घर के पास में क्या है, एक, पेड के पास ये घर है, तो यहाँ पर tree and house, दोनों क्या है, common noun है, ठीक है न, ट्री भी बहुत सारे हो सकते हैं, house भी बहुत सारे हो सकते हैं, फोर्थ वाला है, a woman is standing on the gate, at the gate, तो woman भी क्या है, common noun है, और gate भी आपका क्या है, common noun है फिफ्ट वाला है, the car went quickly along the road, बहुत तीजी से कार जा रही है, रोड के उपर, तो कार भी कोई भी हो सकती है, किसी कार का नाम नहीं दे रहा है, रोड भी कोई भी हो सकती है, किसी भी रोड का नाम नहीं दे रहा है, यहनि कि common है, आपके पास आपका जो sixth है, वो क्या है, we speak on the phone twice a week, अब क्या कह रहा है, यह मैं फोन में बात करता हूं, तो फोन भी हमारा क्या है, noun, naming word है, और week, week भी हमारा common noun आएगा, यहनि कि हमें इस week तो होता ही है, common noun, अगर Sunday, Monday, day होता, तो हमारा क्या हो जाता, special, यहनि कि यह आपके क्या है, यह देखिए, यह आपके, जहां ज noun, ओके, एक sentence में दो-दो common noun है, okay, turn your face, यहाँ पर देखिए, अब यह वाला करेंगे हम, underline the proper noun, each sentence, replace it with another proper noun, one has been done for you, देखो, इन्होंने हमको proper noun दे रखा है, special name दे रखा है, हमको इसको change करना है, change करके इसको दूसरे sentence में बदलना है, जैसे, रेखा is singing a song, तो इन्होंने क्या कर दिया, रेखा की जगा, रेखा क्या proper noun था, तो इन्होंने रीमा कर दिया, रीमा is singing a song, यह भी मैंने आपके लिए, बोक में लिख लिए हैं, देखिए, यहां से देखिए, बी वाला है, underline the proper noun in each sentence, replace it with another proper noun, one has been done for you, यह पूरा है, तो इन रेखा की जगा किसका नाम लिख दिया था, रेमा is singing a song, क्योंकि रेखा क्या है, proper noun है, ऐसी बेटा, my sister knows उर्दू, अब my sister, sister तो सभी होते हैं, तो sister हम चींज ने करेंगे, sister क्या है, common noun है, लेकिन नोस उर्दू, उर्दू की बात हो, एक subject की बात हो रही है, तो my sister तो ऐसे लेगा, नोस उर्दू की जगा हम लिख देंगे, आपे English, दूसरा subject, ठीक है, अब थर्ड वाला है, I bought this wash from Mumbai, इसने कहला है, मैंने ये घड़ी कहां से ली थी, मुंबई से, तो घड़ी तो कोई भी हो सकती है, किसी company का नाम नहीं है, किस घड़ी का कोई नाम नहीं है, लेकि आप देखें, फूर्थ वाला, He is working in Iran, इरान दे रखा है, कंट्री का नाम दे रखा है, वो कहां काम करता है, इरान में, तो हमने, यहां पर क्या special नाम है, इरान, इसी कंट्री का नाम, तो हमने क्या कर दिया, He is working in Japan, हमने इरान के बदले जैपान कर दिया है, हमने कैसे proper ना मेhel क्या है proper noun है ठीक है ना तो हम ने इस proper noun को किस में बदल दिया है the red fort में लाल के लिए में the red fort is a famous monument six वाला है my friend celebrate Christmas मेरी friend ने क्या celebrate किया Christmas celebrate किया तो my friend celebrate holy हम ने क्रिस्पमस जो proper noun ता उसको holy में change कर दिया है seven वाला है he did not go to तूज़े को स्कूल नहीं गया था तो हमने लिखा he did not go to school on Monday यानि कि जो टूज़े था उसको चेंज करके उसकी जगा हमने मन्डे कर दिया Tuesday क्या है प्रॉपर नाउन है तो हमने मन्डे कर दिया है एड द्बारा देखिए they go to bangalore every summer वो क्या करता है हमें इस गर्मियों में कहा जाता है bangalore जाता है तो they go to bangalore bangalore क्या है city का नाम है तो हमने यहाँ पर कर दिया है मुंबई every summer summer मतलब गर्मिया यह भी special है season का नाम है तो हमने यहाँ पर कर दिया है winter ओके अब now turn your face अब आपके पास है यह वाला collective noun collective noun किसे कहते है look at the picture note the words in colors a bunch of grapes keys यह देखे a handle of straw a crew of sailor a pocket of flower a head of elephant a team of player अब क्या है बेटा the words in a color are names of collection of groups these words are called collective noun जहां पर कोई भी चीज आपको समू में दी जाती है यहने कि बहुत सारी संख्या में दी जाती है उसे हम कहते हैं समू वाचक संग्या यह collective noun क्या कहते हैं हम उसे collective noun कहते हैं definition दिखें आपे a collective noun is the name given to a collection of groups of person, place, animals or things रहां पर खूब सारे क्या होंगे यह फिर पर्सन होंगे व्यक्ति होंगे कोई जगा होगी खूब सारे जगों के नाम होंगे खूब सारे जानवर होंगे यह खूब सारे चीजें होंगी उनको हम कहते हैं collective noun collection of nouns अपन योर पीज यह देखिए लुक एर दिस पिक्चर एंड कम्प्लीट दसेंटेंस वन हैस बिन दन फॉर यू आपको यहाँ पे पिक्चर दे गई है पिक्चर की साहता से आपने सेंटेंस को कम्पीट करना है आप फस्ट वाला कम्पीट हो चुका है आपके लिए अलरेड़ी अब इससे देखिए यह देखिए ग्रूप आफ बीज बीज जो अब मक्खी होती है बन दो मक्खी होती है इस ज़र्स कॉल्ड अस्वार्म आफ बीज जो बीज होती मक्खियों का जुंड होता है उसे कहते हैं स्वार्म और बीज का बीज मतलब उसे क्या कहते हैं जुंड को मक्खियों की जुंड को क्या कहते हैं स्वार्म कहते हैं अग्रूप आफ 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 पिक्चर किसके आफ आफ की उनको क्या कहते हैं? felt of ship कहते हैं a group of similar fishes is called school of fishes जो खुब सारी fish होती हैं उनको कहते हैं school जुन्ड में उनको कहते हैं school fishes इनका collective noun है a group of students standing together is called a class जो बच्चे एक साथ पढ़ते हैं एक ही class में तो उसको कहते हैं class क्या बन जाती है वो? class a number of steers is called a flight of steers जो बहुत सारी संख्याँ में क्या होती है? सेड़ियां होती है उनके क्या कहते है flight of steers ये इनकी collective noun है बेटा इनको कैसे करके बोलते हैं? a group of musicians singing together card is choir अब जुन्ड होता है musician का उसे कहते हैं choir कहते हैं इसको यनिकी जुन्ड जो एक समू में गाते हैं गायक बोलेंगे जिन्हें हम जो मतलब एक साथ बोलते हैं ठीक है? a group of words is called a flock of words चुन्यों का जुन्ड क्या कहलाता है? चुन्यों का जुन्ड जुन्ड होती है उन्हें हम जुन्ड में कहते हैं flock of birds ये collective noun है अब देखे a group of dogs is called a pack जो बहुत सारे dogs के ओते हैं groups में होता है उन्हें कहते हैं pack pack of dogs a number of books arranged together is called a book of is called stock of books क्या कहते हैं इसे? stock of books जुन्द्राइब आस